तो साल 2024 का ये पहला हमें बायबैक देखने को मिल रहा है और टेंडर रूट के थ्रू BAJAJ AUTO Buyback ला रहा है। अगर हम बात करें कि यहाँ पे कंपनी ने अनाउंसमेंट कब किया था, तो 8 तारीख को यहाँ पे कंपनी ने अनाउंसमेंट किया था, जनवरी, 8 जनवरी। जैसे अनाउंसमेंट आता है उस दिन क्या होता है, सब लोग तैयार हो जाते हैं कि अब हम बाय करेंगे, स्टॉक को बाय करेंगे। 9 तारीख को 5% स्टॉक गैप अप खुलता है, केवल इसी न्यूज़ के कारण। और यहाँ पे भी बाय किया जा सकता था, जब स्टॉक थोड़ा सा गिरा था तब भी बाय किया जा सकता था। सभी लोग को पता चल गया कि जो बायबैक है वो कंफर्म पैसा बना के देता है, इसी वजह से इतना यहाँ पे डिमांड देखने को मिला है। अब हम हर चीज़ बात करेंगे कि क्या ऐसा तरीका है, क्या हम ऐसा करें कि हमारा जो बायबैक है वो हमेशा एक्सेप्ट होगा, मैक्सिमम टाइम एक्सेप्ट होगा। ठीक है, समझिए कि 100 में 99 बार एक्सेप्ट होगा, ऐसा तरीका मैं आपको बताऊं। तो बात करें नंबर ऑफ़ शेयर्स कितने हैं, तो अगर आप देखेंगे 40 लाख नंबर ऑफ़ शेयर्स हैं। इशू इशू साइज़ क्या है, 4 लाख करोड़ और दस हज़ार रुपये का बेसिकली यहाँ पे पर शेयर बायबैक प्राइस है। अब खुद सोचिए ये बायबैक इतना पावरफुल है, इतना ज़्यादा मतलब कि पैसा कमाने की इसमें अपॉर्चुनिटी है और कितना ज़्यादा चांस है पैसा बनने की, क्योंकि जब बायबैक आता है उसी उसी न्यूज़ से स्टॉक भागने लगता है। और एक चीज़ और है कि अगर आपने सात हज़ार रुपये यहाँ पे किसी स्टॉक में मान लेते लगाए हैं, तो उस स्टॉक को दस हज़ार होने में कितना समय लगेगा? एफडी में तो होने से रहा हो सकता है छः सात साल लग जाए इतना पैसा बनने में, या हो सकता है उससे भी ज़्यादा, कैलकुलेशन तो मैंने किया नहीं है। लेकिन अगर आप कोई भी जैसे इन्वेस्टमेंट कोई करता है सात हज़ार का, तो उससे मान लेते दस परसेंट रिटर्न जनरेट किया साल भर में, या फिर मान लेते बीस परसेंट किया, तो चौदह सौ ही का तो प्रॉफिट होगा ना, तो चौरासी सौ बनेगा पैसा। तो कहने का मतलब ये है कि बायबैक एक ऐसा तरीका है जिससे डायरेक्टली प्रॉफिट बनता है बहुत जल्दी। अब जैसे मान लेते हैं अभी स्टॉक कितना चला, तिहत्तर सौ के, तिहत्तर सौ एक इसकी क्लोजिंग है। यहाँ पे अगर कोई जैसे स्टॉक बाय करते हैं आप लोग और बायबैक के लिए अप्लाई करते हैं, टेन थाउजेंड रुपीज़ आपको डायरेक्ट मिलेगा। कंडीशन लेकिन एक है, आप बाय तो यहाँ पे दस शेयर भी कर सकते हैं, बीस भी कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ होती है एक्सेप्टेंस रेशियो। अगर आप एक शेयर बाय करेंगे ना तो आपका एक्सेप्टेंस रेशियो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाएगा। अगर हम बात करें तो जो ये इस कंपनी का बायबैक है BAJAJ AUTO का, तो इसमें अराउंड आप देखेंगे छः लाख यहाँ पे बेसिकली रिटेलर्स के लिए रखे गए हैं शेयर्स। अगर यहाँ पर क्या होता है ना कि इतने ज़्यादा भर भर के लोग बाय कर लेते हैं और सभी लोग मान लेते हैं क्या होता है छः लाख यहाँ पे कंपनी बेसिकली खरीदेगी छः लाख शेयर्स, और अब लोग क्या करते हैं सात लाख लोग आते हैं और सभी एक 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 जो शेयर है वो बाय कर लेते हैं। तो अब इसमें दिक्कत क्या होगी ना कि एक्स्ट्रा जो एक लाख लोग हैं उनको कंपनी यहाँ बायबैक नहीं दे सकती, क्योंकि छः लाख को ही छः लाख शेयर्स ही बेसिकली कंपनी को परचेज करने हैं। मान लेते हैं सात लाख शेयर्स अप्लाई नहीं किए गए हैं, केवल केवल चार लाख किए गए हैं, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, हर एक बंदा जो एक शेयर केवल अप्लाई किया सभी को, सभी मतलब एलिजिबल हो जाएंगे बायबैक, उनका एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। तो यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि जितने अभी तो देखिए छः लाख यहाँ पे शेयर्स हैं, और चार लाख टोटल अगर शेयर्स परचेज होते हैं तो सबका जो जो लोग एक एक अप्लाई करेंगे सबका कंफर्म एक्सेप्ट किया जाएगा। तो मैं एक तरीका बता रहा हूँ, मान लेते हैं आपके पास, आपके फैमिली मेम्बर्स पाँच हैं और सभी का डीमैट अकाउंट खुला हुआ है, तो क्या किया जा सकता है ना कि सब में आपने एक एक शेयर परचेज कर लिया तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट आराम से बन जाएगा। आप खुद सोचिए, यहाँ पे मान लेते हैं कि दो हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, मान लेते हैं प्रॉफिट तो उससे ऊपर ही है, छब्बीस सौ छब्बीस सौ के ऊपर ही प्रॉफिट अभी दिख रहा है। मान लेते हैं कि आपने और ऊपर बाय किया, दो हज़ार रुपये प्रॉफिट हो रहा है पर शेयर। यहाँ पे पाँच एप्लीकेशन डाल रहे हैं, पाँच शेयर्स अगर परचेज कर रहे हैं तो दस हज़ार का प्रॉफिट बन रहा है, which is too much good. और ये तो अभी आपको दिख रहा है स्टॉक तिहत्तर सौ पे चल रहा है। जब यहाँ पे कंपनी का रिकॉर्ड डेट आएगा ना, उस दिन फिर ये स्टॉक गैप अप खुलेगा, छः परसेंट सात परसेंट ऊपर स्टॉक फिर से खुलेगा। अभी तो रिकॉर्ड डेट कंपनी ने अनाउंस नहीं किया है। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको एक ही व्यक्ति के नाम से अप्लाई मतलब बाय नहीं करना शेयर्स। अब जैसे क्या है, मैं, मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ। मान लेते हैं मैंने क्या किया, जैसे ये एग्जांपल आ रहे हैं, इस ये जो ब्रोकर्स हैं इनका एग्जांपल ले लेते हैं। मान लेते हैं मोतीलाल ओसवाल मेरे पास एक ब्रोकर है और कोटक सिक्योरिटीज़ है और एक Upstox है। दो तीन और एग्जांपल ऐड कर देते हैं, Zerodha ऐड कर देते हैं, Groww कर देते हैं, ठीक है। मान लेते हैं मेरे पास पांच ब्रोकर हैं मेरे ही नाम पे, ठीक है, मेरे ही नाम पे पांच ब्रोकर हैं। तो अब मैं ये सोचूं कि सब में चलो एक एक शेयर बाय कर लें तो मेरा बन जाएगा प्रॉफिट, ऐसा नहीं है। आपका एक्सेप्ट एक ही किया जाएगा, बाकी सब रिजेक्ट हो जाएंगे। तो ये याद रखना है कि आप डिफरेंट पैन कार्ड से अप्लाई कर रहे हो, क्योंकि कंपनी ये देखेगी कि आपका पैन नंबर क्या है। तो आपके पैन नंबर से अगर पांच एप्लीकेशन जा चुके हैं अलग-अलग डीमैट अकाउंट से, तो वो मान्य नहीं होगा, आपका एक ही बेसिकली कंपनी एक्सेप्ट करेगी, बाकी रिजेक्ट कर देगी। तो मैं यही कह रहा हूँ, अगर आपको छः शेयर्स अप्लाई करने हैं तो कोशिश ये करिए कि अलग-अलग अकाउंट में करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी अगर इसका हम चार्ट देखें तो वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर ये स्टॉक तिहत्तर सौ सत्तर के ऊपर निकलता है तो ये पचहत्तर सौ भी हो सकता है। तो मेरे हिसाब से ये जो स्टॉक है एक महीने में आठ हज़ार तक हो सकता है, क्योंकि इतना डिमांड आएगा, आप खुद देखिएगा कितना ऊपर ये स्टॉक भागता जाता है। रिकॉर्ड डेट आने के बाद हो सकता है पाँच परसेंट स्टॉक अप रहे, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक कर दीजिए। और हाँ, टेलीग्राम चैनल इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इस पर फ़ायदा मिलेगा आपको। stocks के एनालिसिस साझा करते हैं, जो भी मार्केट में अपडेट आती है वो हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। जब भी इसका रिकॉर्ड डेट आएगा हम आपको बताएंगे, तो ज़रूर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।